तो Thermodynamics में हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है calculation of work. Calculation of work, ठीक है, वर्क की कैलकुलेशन कैसे करेंगे। यहाँ पे जो भी वर्क डिस्कस होगा है ना टॉपिक के अंदर, वो हम लोग पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क डिस्कस करते हैं ना। पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क की बात हो रही होती है ना सिस्टम में, है ना। पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क को ही कंसीडर कर रहे हैं, बाकी को हम कंसीडर कर ही नहीं रहे हैं फिलहाल, अभी इनकॉर्पोरेट करके नहीं चल रहे। बाकी वर्क भी होते हैं, ऑब्वियस सी बात है, जो कि पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल अभी गवर्निंग जो है ना वो पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क की ही बात हो रही है। तो पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वर्क में हम लोग एक पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट बनाएंगे और, अ, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट में ये पिस्टन बना दिया। आप एक काम कर सकते हैं, इसमें एक एक्सटर्नल फोर्स लगा सकते हैं ऐसे नीचे की तरफ। तो जैसे ही नीचे की तरफ एक्सटर्नल फोर्स लगाएंगे तो ये एक्स डिस्टेंस हो सकता है नीचे आ जाए, ठीक है। तो वर्क डन आप क्या बोलोगे, अगर वर्क डन की बात करें, डी डब्ल्यू की बात करें तो क्या हो जाएगा,
F external.
एक्स की जगह डी एक्स कर दें स्मॉल के लिए, है ना, डी डब्ल्यू कर रहे हैं ना तो डी एक्स कर देते हैं। तो force into displacement that become the work done, okay. और अगर हम पी एक्सटर्नल लिखना चाहें तो क्या लिखना चाहेंगे होगा, F external divide by A, है ना, जिस पर वो एरिया, एरिया किसका आ जाएगा, पूरे पिस्टन का आ जाएगा। <clears throat> तो यहाँ से आप चाहो तो एफ एक्सटर्नल को क्या कर सकते हो, क्या लिख सकते हो, पी एक्सटर्नल इंटू ए लिख देना। तो डी डब्ल्यू की वैल्यू जो आएगी वो आएगी P external into A into D X, ये आ जाएगा, ओके। तो डी डब्ल्यू जो होगा इसकी जगह पे क्या लिखा जा सकता है, एरिया वॉल्यूम लिखा जा सकता है। तो पी एक्सटर्नल क्या हो जाएगा, डी वी हो जाएगा, ठीक है। तो वर्क डन की वैल्यू जो निकल के आएगी वो इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, डी डब्ल्यू हो जाएगा। तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, पी एक्सटर्नल डी वी का इंटीग्रेशन हो जाएगा। ये इस तरीके से रहेगा। और हम लोग इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक करेंगे, वी वन वॉल्यूम से वी टू वॉल्यूम तक करेंगे। इस तरीके से यहाँ पे वर्क का फॉर्मूला बन के आता है। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है, कि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पिस्टन कहाँ जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो एक्सपेंशन हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। वर्क डन कैसा आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? पॉजिटिव आना चाहिए, वैसे तो पॉजिटिव आना चाहिए, साइन कन्वेंशन यही कहता है, लेकिन यहाँ डीवी निगेटिव आएगा और पी निगेटिव होता नहीं है, तो अभी वर्क डन कैसा दिख रहा है, अभी निगेटिव दिख रहा है, लेकिन होना कैसा चाहिए, पॉजिटिव होने के लिए यहाँ पे एक माइनस साइन लगाया जाता है। वर्क डन को पॉजिटिव करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे एक माइनस साइन लगाया हुआ है। तो ये डिफरेंस है कहाँ पे, फिजिक्स और केमिस्ट्री में। फिजिक्स वाले वो अगर करते तो यहाँ पे वो माइनस साइन नहीं लगाते, और केमिस्ट्री में जब किया यही काम तो यहाँ पे क्या लगा दिया, माइनस साइन। तो केमिस्ट्री में जब भी लिखोगे वर्क डन, जब भी लिखोगे डी डब्ल्यू जब भी लिखोगे तो माइनस पी डी वी लिखोगे, ठीक है। और फिजिक्स में जब भी डी डब्ल्यू लिखोगे तो प्लस पी डी वी लिखोगे, ये डिफरेंस है, है ना। यहाँ जब भी वर्क डन आएगा माइनस पी डी वी लिखना, माइनस साइन के साथ लिखना है, ठीक है। आ रही बात समझ में? तो ये वर्क डन का इस तरीके से आपको काम करना है, ओके। तो ये वर्क डन का फॉर्मूला हो गया। साइन कन्वेंशन मैंने आपको बता ही दिया पिछले क्लास में। अब एक एक करके क्या करते हैं, कुछ प्रोसेस सिलेक्ट करते हैं और उस प्रोसेस में हम लोग वर्क डन की कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहला काम जो होगा वो होगा, होगा रिवर्सिबल आइसोथर्मल, आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ये ले रहे हैं हम लोग, है ना। रिवर्सिबल ले रहे हैं, आइसोथर्मल ले रहे हैं और एक्सपेंशन ले रहे हैं, फिर कंप्रेशन लेंगे। तो रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस, एक तरह से देखा जाए तो मैंने आइसोथर्मल प्रोसेस को सिलेक्ट किया है और वहाँ पे ही मैं क्या कर रहा हूँ, है ना, मैं एक तरह से आइसोथर्मल प्रोसेस को सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो आइसोथर्मल प्रोसेस में मैं सबसे पहले रिवर्सिबल को सिलेक्ट कर रहा हूँ, रिवर्सिबल के बारे में बता रहा हूँ। रिवर्सिबल में भी हम लोग कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, एक्सपेंशन से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि, अ, हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा और रिवर्सिबिलिटी और रिवर्सिबिलिटी के बारे में भी आप सीख जाओगे। हाँ, तो रिवर्सिबिलिटी कैसे अटेंड की जाएगी, रिवर्सिबिलिटी अटेंड करने का तरीका क्या होगा, आप एक ऐसे कंटेनर बनाओगे, ठीक है, और इस कंटेनर में एक आप पिस्टन लगा देना ऐसे करके, और पिस्टन के ऊपर आप छोटे-छोटे सैंड के पार्टिकल रख देना एम मास के यहाँ पे, फिर ये पार्टिकल आप धीमे-धीमे हटाते जाना, फाइनली ये पिस्टन जो होगा बहुत धीमे-धीमे जाके ऊपर जाएगा, यहाँ पे स्टॉपर पे जाके क्या होगा, रुक जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या भरा हुआ है, गैस भरा हुआ है, ठीक है। इस समय जो गैस है ये वाला जो है, ये गैस का इनिशियल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वी वन हो जाएगा। ये गैस का इनिशियल प्रेशर होगा क्या, पी वन के बराबर। जब, आ, ये रेत के पार्टिकल हटते हटते यहाँ पहुँचोगे तो यहाँ पे फाइनल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वी टू हो जाएगा, और फाइनल प्रेशर कितना हो जाएगा, ये पी टू हो जाएगा, जिसको हम क्या कह सकते हैं, पी ए टी एम कह सकते हैं।
यस नो, ठीक है। पी टू जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो पी ए टी एम हो जाएगा। क्लियर हो गया, ये बात समझ में आ रही है, है ना। ये एटमॉस्फेयर प्रेशर बचेगा अकेला बाहर वाला वन ए टी एम, ओके। और अगर हम पी वन को लिखना चाहें तो पी वन को मैं जो लिख रहा हूँ वो आपको समझ में आए तो बताना, P A T M plus M G by A, yes और नो। एम जी नीचे लगेगा प्रेशर, फोर्स लगेगा एम जी नीचे की तरफ ये पूरे मास का, और कितने एरिया पे लगेगा, पिस्टन के एरिया पे लगेगा। तो फोर्स अपॉन एरिया क्या हो जाता है, प्रेशर हो जाता है। तो प्रेशर में प्रेशर जोड़ दिया भाई। अगर ये, ये हैंड है, इसके ऊपर में अपन ने ऐसे ये रख दिया, तो इस हाथ के ऊपर में ये वाला एटमॉस्फेयर प्रेशर भी लग रहा है और ब्लॉक का भी लग रहा है। तो अगर ये पिस्टन है, इसके नीचे गैस है, तो उसके ऊपर इस, इसका मास भी लगेगा और एटमॉस्फेयर का प्रेशर भी लगेगा। तो दोनों प्रेशर यहाँ पे लगेंगे, P A T M plus M G by A. आ रहा है बात समझ में? ठीक है। तो ये तो मैंने बना लिया इस तरीके से। अब एक्सपेंशन कैसे बनेगा, कैसे होगा एक्सपेंशन, कैसे होगा? हाँ हाँ, एक एक पार्टिकल को आप यहाँ से क्या करोगे, हटाते जाओ, धीमे धीमे एक एक पार्टिकल को हटाते जाओ, तो क्या होगा, एक्सपेंशन होता जाएगा। और एक्सपेंशन आपको क्या करना है, आपको वर्क डन निकालना है। तो वर्क डन के लिए आप अपने पेन से कौन सा फॉर्मूला लिखोगे, पी एक्सटर्नल डीवी, ये फॉर्मूला लिखना। और जब भी अपने पेन से आप ये फॉर्मूला लिखना, हमेशा अपने आप से एक क्वेश्चन जरूर पूछना कि पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है। ठीक है, आ रही बात समझ में? तो पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, है ना, इसको आपको जरूर पूछना है अपने आप से। बात क्लियर हो रही है कि पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, ये बात आपको जरूर अपने आप से एक बार पूछनी है। ठीक है, अगर कांस्टेंट हो गया तो बहुत अच्छी बात है, इंटीग्रेशन साइन से बाहर आ जाएगा, और, और डीवी को इंटीग्रेट करना कितना आसान होगा, V two minus V one, सीधा सीधा। ठीक है, तो अब आप मुझे बता सकते हैं कि पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, है ना। अब पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, ये वाली बात अच्छे से वही बता पाता है जिसको ये समझ में आता है कि पी एक्सटर्नल होता क्या है, पी एक्सटर्नल क्या है। क्योंकि जब तक आपको पी एक्सटर्नल की समझ नहीं है तब तक आप बता ही नहीं सकते कि कांस्टेंट है या नहीं। केवल आंसर सही हो जाना काफी नहीं है, है ना, हमें पता होना चाहिए कि पी एक्सटर्नल होता क्या है। क्या होता है पी एक्सटर्नल, क्या है P external pressure, external, P external, external pressure क्या है, क्या मतलब है यहाँ पे? हम्म,
एक्सटर्नल
जो एफ एक्सटर्नल से लग रहा है वो पी एक्सटर्नल है, और जो सराउंडिंग सिस्टम पे लगा रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ तो गैस, गैस एक्सपेंड हो रही है, तो गैस क्या कर रही है, प्रेशर लगा रही है, धक्का मार रही है किसको, सराउंडिंग को। तो अब आपको मैं समझाता हूँ कि एक्सटर्नल प्रेशर होता है क्या। एक्सटर्नल प्रेशर का मतलब नहीं कि बाहरी प्रेशर मान लिया, वो नहीं, वो प्रेशर जिसको गैस धक्का मार रही है एक्सपेंशन के समय, है ना, वो प्रेशर जिसको गैस क्या कर रही है, पुश कर रही है एक्सपेंड होने के लिए, वो एक्सटर्नल प्रेशर है जिसके अगेंस्ट गैस काम कर रही है। तो जो शुरुआत में पहला धक्का मारा था ना गैस ने, वो P A T M plus M G Y को मारा था, और आखिरी वाला केवल पी ए टी एम को मारा। तो लगातार क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है ना एक्सटर्नल प्रेशर, तो पी एक्सटर्नल कांस्टेंट नहीं है। लैंग्वेज समझ में आ गई? पी एक्सटर्नल क्या है, क्या है, जिसके, हाँ, जिसके ऊपर गैस वर्क कर रही है, जिसके अगेंस्ट गैस वर्क कर रही है, ज्यादा बेटर है, जिसके अगेंस्ट गैस वर्क कर रही है, है ना, जिसके अगेंस्ट गैस अपने आप को पुश कर रही है, वो आपका पी एक्सटर्नल होता है।
पर गैस
समझ आ गई, समझ में आ गई बात है ना। तो भाई यहाँ पे आप ये फॉर्मूला लिखने के बाद लिखोगे कि P external is not constant. अब अगर पी एक्सटर्नल कांस्टेंट नहीं है तो कोई भी बंदा इंटीग्रेशन साइन से बाहर इसको नहीं निकालेगा, बात समझ में आ रही है। तो अब पी एक्सटर्नल कांस्टेंट नहीं है तो इंटीग्रेशन साइन के बाहर मत निकालो। लेकिन क्योंकि प्रोसेस कैसा है, रिवर्सिबल है, फॉर रिवर्सिबल प्रोसेस है ना, रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए क्या होगा, P external nearly equal to P internal होगा कि नहीं होगा? तो प्रोसेस बहुत धीमे चलता है, इंटरनल एक्सटर्नल लगभग क्या होते हैं बराबर, उनका बीच का डिफरेंस क्या था, DP, DP tends to zero, याद है? हाँ, तो पी इंटरनल तो वास्तव में पी गैस ही है यार। तो इसकी जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह पे हम लोग लिख सकते हैं पी इंटरनल डीवी। क्या इंटरनल कांस्टेंट है क्या, इंटरनल प्रेशर कांस्टेंट है क्या गैस का? नहीं है। क्यों? अरे वॉल्यूम बढ़ रहा है लगातार यार, गैस का वॉल्यूम लगातार बढ़ रहा है तो प्रेशर क्या हो रहा है,
कम कम।
कम हो रहा है ना, तो भी तो कांस्टेंट नहीं है, तो इंटरनल को भी बाहर नहीं निकाल सकते। और इंटरनल की जगह क्या लिख सकते हो आप, पी गैस डीवी। आ रही बात समझ में? हम्म, आप समझना ध्यान से, है ना, क्योंकि अपन ने रियल गैस भी पढ़ ली है ना, अपन ने रियल गैस भी पढ़ ली है, तो यहाँ पे मेरे पास बहुत अच्छा स्कोप है चीज़ों को बताने के लिए, है ना। क्या है देखो, अब अगर यहाँ से सुनना, यहाँ से दो रास्ते खुल सकते हैं। ये जो फॉर्मूला है ना पी गैस डीवी, ये आइडियल गैस पे भी वैलिड है और रियल पे भी वैलिड है। अगर आप वॉन्डरवॉल इक्वेशन से पी निकाल के यहाँ रखोगे तो रियल गैस का फॉर्मूला ड्राइव हो जाएगा वर्क डन का पी प्लस ए एन वाले से। और अगर आप कहते हैं कि नहीं सर आप from from P V equal to N R T, अगर आपके पेन ने P V equal to N R T use किया यहाँ से, तो जो कुछ भी अब होने वाला है किसके लिए होने वाला है, आइडियल के लिए होने वाला है, और किसके, गैस के लिए होने वाला है। और किसी पे मत लगा देना, है ना, और किसी पे ये फॉर्म चीज़ें नहीं लगेंगी। तो P की जगह क्या हो जाएगा, यहाँ पे P की जगह क्या लिख दोगे, N R T by V. तो अब मैं जो कुछ भी, अगर मैं इस इक्वेशन को यूज करके आगे बढ़ रहा हूँ तो अब मैं जो कुछ भी लिखूंगा वो सब किसके लिए हो जाएगा, आइडियल गैस के लिए हो जाएगा, है ना। और चाहो यहाँ से अगर कोई कहता सर रियल गैस का ड्राइव कर दो, अभी तो नहीं ड्राइव करूंगा, अगर अपना एडवांस का बैच बना तो अपन उसमें ड्राइव कर देंगे, ठीक है, अभी नहीं कर रहे। तो अगर यहाँ पे वॉन्डर तुम चाहो तो कर लेना, वॉन्डर वाले क्वेश्चन मैंने बताई रखी, वहाँ पी रखना, करना, ड्राइव होके आ जाएगा वर्क डन, वहाँ का रियल गैस का आ जाता है, कर देंगे, वो भी करते हैं। ये हटा दूँ क्या, सबने कर लिया वर्क डन, है ना, ये कैलकुलेशन ऑफ वर्क डन नहीं लिखा तो ठीक बोलो। तो यहाँ पे अब आप क्या करो, उसमें पुट कर दो, वहां पे पुट कर दो, तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, इधर पे N R T by V D V हो जाएगा, we one से क्या होगा, we to हो जाएगा। W इक्वल टू क्या होगा, N R T D V by V हो जाएगा, we one से we to हो जाएगा। W इक्वल टू क्या होगा, N R T L N V two by V one हो जाएगा, ठीक है, minus N R T by L N V two by V one हो जाएगा, ठीक है, आ रही बात समझ में, ये बन जाएगा। तो आप चाहो तो यहाँ पे ये भी पता है कि, कि टेम्परेचर कांस्टेंट है और P V equal to N R T आप यूज़ कर ही रहे हो, तो फिर क्या हो जाएगा, पी वन वी वन बराबर क्या आएगा, P two V two equal to क्या हो जाएगा, एन आर टी हो जाएगा। तो कभी कभी यहाँ पे प्रेशर आपको नहीं, सॉरी टेम्परेचर नहीं बताते, न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं बताते हैं, सिर्फ ये बोलते हैं कि आ, ये बोलेंगे कि एट कांस्टेंट टेम्परेचर एक्सपेंशन हो रहा है, तो टी की वैल्यू कभी कभी नहीं बताते हैं टेम्परेचर की। तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप P one V one use कर सकते हो ऐसे।
ये यूज हो जाएगा। हाँ, लॉग में काम करना हो तो क्या करोगे, minus two point three zero three N R T log V two by क्या हो जाएगा, वी वन हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। प्रेशर में कभी-कभी लिखना हो तो क्या होगा, minus two point three zero three N R T log यहाँ पे P one by P two कर लेना, अगर वॉल्यूम का डेटा नहीं पता है। क्वेश्चन में अगर न्यूमेरिकल में पार्शियल, अ, प्रेशर का डेटा दिया है स्टेट वन स्टेट टू पर, तो अपने को पता है कि यहाँ से मालूम चल जाएगा ना V two by V one किसके बराबर होगा, P one by P two के, क्लियर है ना, यहाँ से आ जाएगा ना, ठीक है। V two by V one P one by P two के बराबर हो जाएगा, क्योंकि पी वन वी वन और पी टू we to है, क्यों, टेम्परेचर कांस्टेंट है, बॉयल्स लॉ फॉलो करेगी गैस। आ रहा है बात समझ में? तो ये फॉर्मूला ड्राइव हो गया। तो बस आपको क्या करना है, आपको बस रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस देखना है और ये वाला फॉर्मूला आपको लगा देना है, है ना, इस तरीके से। और बस एक चीज़ कंफर्म करिएगा कि आइडियल गैस है या नहीं है, तभी लगाइएगा, अदरवाइज नहीं लगेगा ये वाला फार्मूला, है ना। गैस होनी चाहिए, गैस में भी कौन सी गैस होनी चाहिए, आइडियल गैस होनी चाहिए, है ना, ये नोट करो। सो नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, इसका एक Graph बनाएंगे, है ना। और Graph कैसे बनेगा, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो एक तरह से बॉयल्स लॉ वाला Graph बनता है, और क्या है, है ना, P V equal to constant वाला रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनेगा। कैसे बनेगा, इस तरीके से बनेगा। पहले तो आप स्टेट वन बना लो, स्टेट वन पे वॉल्यूम वी वन था, तब प्रेशर पी वन ज़्यादा रहा होगा, जब छोटा कम वॉल्यूम था। फिर आपने एक्सपेंशन किया तो वॉल्यूम बढ़ा के आपने कितना कर दिया, पी टू कर दिया। तो वॉल्यूम जब बढ़ा दोगे तो प्रेशर क्या हो जाएगा, गैस का कम हो जाएगा। तो जो पी टू का जो लाइन हो, पी टू का जो पॉइंट होगा वो नीचे आ जाएगा ऐसे करके, तो ये पी टू आ जाएगा यहाँ पे। ये इस आपका सिस्टम का इनिशियल पॉइंट था, ये आपके सिस्टम का कौन सा पॉइंट है, फाइनल पॉइंट है। सिस्टम ऐसे जाएगा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला के रूप में, ऐसे बनेगा, ये, ये बनेगा, ठीक है। इसके अंदर का जितना भी एरिया है, ये वाला जो एरिया होगा इसके अंदर का, ये जो एरिया होगा, ये पूरा एरिया जो होगा ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये वर्क डन को रिप्रेजेंट करेगा एक्स एक्सिस तक पूरा। तो ये जो तुम्हारा पूरा है ये डब्लू रिवर्सिबल दिख रहा है सबको, ये डब्लू रिवर्सिबल को रिप्रेजेंट करेगा। ये Graph किसका है, ये Graph है रिवर्सिबल का Graph है और आइसोथर्मल का Graph है और एक्सपेंशन का Graph है। आ रही बात समझ में सबको, है ना, ये वाली बात है। तो यहाँ पे मेरा जो खत्म हो रहा है वो खत्म हो रहा है रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन, मैंने आपको समझाया विद Graph तक, Graph तक समझा दिया सबने। यहाँ तक पहुंच गए सब लोग। मैं ये वाला पार्ट हटा लूँ क्या, इधर वाला? हम्म? तो अब हम लोग बात करेंगे इरिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन की।
यहाँ पर इरिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ये आपकी हेडिंग है, है ना, इरिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन। तो इरिवर्सिबिलिटी कैसे अटेंड होगी, है ना, तो इरिवर्सिबिलिटी कैसे अटेंड होगी? इरिवर्सिबिलिटी अटेंड करने के लिए आपको क्या करना है, वही पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट बनाना है फिर से, है ना, लेकिन ब्लॉक की, अ, रेत की जगह आप क्या करो, एक एम मास का एक ब्लॉक रख लो, एम मास का एक ब्लॉक रख लो ऐसे, ठीक है। तो फाइनली कब, अ, स्टार्ट होगा, यहाँ पे गैस भरा हुआ है, ठीक है, ये जो गैस है इसका वॉल्यूम अभी कितना है, वी वन है, इसका प्रेशर कितना होगा, पी वन, पी वन किसके बराबर होगा, P A T M plus M G by A के बराबर होगा। जब आप ब्लॉक हटा लेंगे और ये गैस फाइनली ऊपर पहुंचेगा, पिस्टन ऊपर पहुंचेगा, दैट टाइम वॉल्यूम होगा वी टू, क्योंकि मास हट चुका है, तो पी टू जो प्रेशर होगा वो किसके बराबर होगा, पी टू प्रेशर वो के वो पी ए टी एम के बराबर होगा। यस और नो, ठीक है, तो पी इसके बराबर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? हम्म, डन। अब आप अपने पेन से फिर से कौन सा फॉर्मूला लिखोगे, W equal to minus P external D V, और अपने आप से क्वेश्चन पूछोगे कि पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है, क्योंकि अगर पी एक्सटर्नल कांस्टेंट हुआ तो उसे हम आसानी से क्या कर लेंगे, इंटीग्रेशन साइन से बाहर निकाल लेंगे। लेकिन पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है या नहीं है कौन बता सकता है, जिसको पी एक्सटर्नल की अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर हो। क्या था पी एक्सटर्नल, इसे थोड़ी देर पहले डिस्कशन हुआ था। गैस,
गैस किसके अगेंस्ट वर्क
गैस जिसके अगेंस्ट वर्क करती है, गैस जिसको धक्का मारती है, तो किसको धक्का मार रही है गैस? पिस्टन के ऊपर रखा हुआ ब्लॉक को धक्का मार रही है, ध्यान से देखो।
पिस्टन हटाने के बाद
पिस्टन हटाने के बाद,
एकदम से जाएगा सर ऊपर।
हाँ, क्या हटाने के बाद, ब्लॉक हटा दीजिए, है ना। अब देखना, ये पिस्टन और ये ब्लॉक है, ये ब्लॉक हटाया मैंने, है ना, ये ब्लॉक मैंने हटा दिया, ये पिस्टन रखा है, ये ब्लॉक है, ये ब्लॉक हटा दिया। अब पिस्टन किसके अगेंस्ट जा रहा है, वन ए टी एम, ऊपर वन ए टी एम, फिर ऊपर वन ए टी एम, फिर ऊपर वन ए टी एम, फिर ऊपर वन ए टी एम, किसके अगेंस्ट जा रहा है, एटमॉस्फेयर प्रेशर के अगेंस्ट जा रहा है। वो लगातार कैसा है, वो कांस्टेंट है।
है ना। गैस ने धक्का मारना कब शुरू किया था? जब आपने पिस्टन, सॉरी पिस्टन से ब्लॉक हटा दिया था। तो आप ये मत बोलिए कि ब्लॉक को धक्का मारा था, उसने शुरुआत कब की? जब ब्लॉक हट गया। तो पहले इंस्टेंट से लेके आखिरी तक वो लगातार किसको धक्का मार रही है? केवल एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, केवल एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अगेंस्ट क्या कर रहा है? वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे पी एक्सटर्नल क्या रहेगा? कांस्टेंट रहेगा। ये दोनों में डिफरेंस आया। जबकि रिवर्सिबल में क्या था? रिवर्स पी एक्सटर्नल कांस्टेंट नहीं था, लगातार वेरी कर रहा था। और यहाँ पी एक्सटर्नल क्या होगा? कांस्टेंट होगा। और ये हमेशा होगा, प्रोसेस कोई भी बना रहे, चाहे मैं मैंने आइसोथर्मल प्रोसेस लेके आपको समझा रहा हूँ रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल को, लेकिन रिवर्सिबल या इरिवर्सिबल प्रोसेस कोई भी बना रहे, उसका नाम कुछ भी बना रहे, आइसोथर्मल हो, एडियाबैटिक हो, या आप उसका नाम नहीं भी जानते हो, कोई जनरल प्रोसेस क्यों ना बना रहे, अगर वो इरिवर्सिबल है, इवन एक्सपेंशन हो या कंप्रेशन हो, दोनों के केस में उसमें क्या आता है? पी एक्सटर्नल कांस्टेंट आता है। मैं एक्सपेंशन पढ़ा रहा हूं अभी, अभी मैं आपको कंप्रेशन भी पढ़ाऊंगा, वहां भी मैं आपको प्रूव कर दूंगा कि वो कांस्टेंट आएगा। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे? पी एक्सटर्नल इज कांस्टेंट। तो पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है, तो हम लोग उसको क्या करेंगे, इंटीग्रेशन साइन से बाहर निकाल लेंगे, ये डीवी हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस पी एक्सटर्नल, और डीवी का इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक करोगे, वी वन से वी टू तक, तो कितना आ जाएगा, V two minus V one आ जाएगा। तो ये तुम्हारा फॉर्मूला बन गया डब्ल्यू इरिवर्सिबल का क्या, minus P external V two minus V one बन गया, ये बन गया। ठीक है, ये मैं Graph नहीं हटा रहा हूँ, Graph थोड़ी देर बना रहता है, यहाँ पे बना रहेगा, और मैं इधर इधर लिखूंगा इसको, है ना। Graph अपना ये उसको ये अभी बंद कर दो, इसकी ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा कंपैरिजन करने में, है ना। तो Graph ऐसे ही रखा रहने दो बोर्ड पे। अब एक बात बताओ मुझे, पी एक्सटर्नल किसके बराबर आएगा? ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला हो गया। जब भी आपको इरिवर्सिबल प्रोसेस आए, अपने पेन से हमेशा क्या लिखोगे, minus P external V two minus V one. Irreversible पहचानना चाहना सब मैं सिखा दूंगा, है ना, वो सारी बातें बता दूंगा। तो आपको तो लिखेगा उसमें लैंग्वेज में अगेंस्ट कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर, बताएगा कि कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट पिस्टन या एक्सपेंशन हो रहा है, या कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर कंप्रेशन कर रहा है, ऐसा कुछ नाम बोलेगा, कांस्टेंट टर्म को यूज करेगा, उससे तुमको फील आ जाएगा कि यार ये प्रोसेस कैसा है, इरिवर्सिबल प्रोसेस है। लगातार पिछले दो या तीन साल से मेडिकल एग्जाम NEET में भी आ ही रहा है, इस साल भी आ ही था, है ना, और कहीं ना कहीं IIT वगैरह का बहुत फेमस है, उनमें भी कहीं ना कहीं आता ही आता है, उन्होंने Thermodynamics बहुत अच्छी लेवल पे पूछते हैं। तो पी एक्सटर्नल किसके बराबर होगा?
पी एक्सटर्नल किसके बराबर होगा? यहाँ पे पी एटीएम के बराबर होगा। और पी एटीएम किसके बराबर है? पी टू के बराबर है, है ना, क्योंकि ब्लॉक तो हट गया, ये वाला पार्ट तो हट गया, तो ये तो हट जाता है, ब्लॉक तो हट जाएगा। तो गैस जिस प्रेशर, जिसको, जिसको, जिसके अगेंस्ट वर्क करेगा वो तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर बचा, है ना, और वो कितना पी एटीएम, और पी एटीएम किसके बराबर है? पी टू के बराबर है। या सुनो, ठीक है। तो यहाँ पे जो वर्क डन होगा, बेसिकली जो फॉर्मूला बनेगा, मतलब मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि आपका जो कहना बिल्कुल सही है कि पी एक्सटर्नल की वैल्यू किसके बराबर है, पी एटीएम के बराबर है, और वही किसके बराबर है, पी टू के बराबर है। तो हमारा जो डब्ल्यू इरिवर्सिबल का जो फॉर्मूला बनेगा फाइनली बनेगा P two times of V two minus V one, P two times of V two minus V one, ये बनेगा। या सुनो, अब मैं इसका आपको Graph बना के बताता हूँ, है ना। तो कुछ बच्चे बोलते हैं सर इसका Graph कैसे बना सकते हो, ये तो इरिवर्सिबल प्रोसेस है। नहीं, मैं Graph नहीं बना रहा हूँ एक्चुअली, मैं यहाँ कंटिन्यूस Graph नहीं, मैं एक एरिया प्लॉट कर रहा हूँ सिंपली, लंबाई गुणा चौड़ाई करके, है ना, एरिया प्लॉट करूँगा, उससे कुछ फील आएगा आपको। देखो क्या कर रहा हूँ मैं। तो ये प्रेशर एक्सेस है, ये वॉल्यूम एक्सेस है, ये प्रेशर, ये वॉल्यूम एक्सेस है। यहाँ पर भी वही सिचुएशन है कि जब वॉल्यूम कम था तब प्रेशर ज़्यादा था, जब वॉल्यूम बढ़ के we to हो गया तो प्रेशर क्या हो गया, वो कम हो गया, ये पी टू हो गया। तो समझना, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो वॉल्यूम है, है ना, डिस्टेंस है, ये V two minus V one है या नहीं है, यहाँ से यहाँ तक की है। तो ये तो लंबाई मान लो आप, है ना, इनटू क्या करना है, पी टू, तो पी टू तो इतना, इतना ही है, ये वाला एरिया पी टू है ना, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक पी टू है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक पी टू है ना, ये वाला, है ना, ठीक है। स्टार्ट कहाँ से हुआ था, वी वन से। तो जो एरिया शेड होगा, है ना, वो कौन सा होगा, जो एरिया अपना शेडेड में आएगा वो कौन सा एरिया शेडेड में आएगा, वो आएगा ये वाला, ये वाला आएगा, ठीक है। यही क्या होगा, ये डब्ल्यू इरिवर्सिबल होगा। ये सुनो, तो वर्क डन का जरा मैग्नीट्यूड देखो तो आपको बिल्कुल विजुअल होगा कि इतना सा एरिया आया है केवल ये वाला, बस ये वाला एरिया क्या होगा, ये ऊपर वाला एरिया पूरा गायब हो गया। देखो अगर मैं इसको एक बार और थोड़ा ऐसे करके बताऊं तो फील आ जाएगा आपको। तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला पूरा एरिया क्या हो चुका है, ये नहीं आया पिक्चर में, गायब हुआ। तो मैग्नीट्यूड वाइज कौन सा वर्क ज़्यादा हुआ, Reversal वाला ज़्यादा हुआ।
Reversible.
तो अगर आप मैग्नीट्यूड देखोगे अगर आप मैग्नीट्यूड देखोगे तो मैग्नीट्यूड के पॉइंट ऑफ व्यू से डब्ल्यू रिवर्सिबल का जो मैग्नीट्यूड आएगा वो क्या होगा, वो डब्ल्यू इरिवर्सिबल से ज़्यादा आएगा। कब आएगा ज़्यादा, ये ध्यान रखना, किसके केस में, किसके केस में, हाँ एक्सपेंशन के केस में। और साइन लगा दिया तो, क्योंकि एक्सपेंशन वर्क कैसा होता है, नेगेटिव होता है, तो बड़ी न्यूमेरिकल वैल्यू क्या मानी, नेगेटिव वैल्यू क्या मानी जाती है, छोटी मानी जाती है। अगर साइन के साथ किसी ने ले लिया तो ये छोटा हो जाएगा, क्योंकि जैसे ये मान लो माइनस सौ हुआ, ये माइनस माइनस ट्वेंटी हुआ, तो माइनस ट्वेंटी वाला क्या माना जाएगा, बड़ा माना जाएगा, अगर विद साइन ले लिया तो, है ना। वैसे विद साइन का कोई मीनिंग नहीं बनता बिकॉज दोनों एक्सपेंशन है। It's better we should compare magnitude. तो मैग्नीट्यूड वाइज ये बात सही है कि इरिवर्सिबल एक्सपेंशन प्रोसेस में क्या होता है, वर्क डन कम आता है, और रिवर्सिबल वर्क डन कैसा आता है, ज़्यादा आता है। Graph से क्लियर हो रहा है, इसीलिए मैंने ये Graph अभी यहाँ रखा हुआ था ताकि मैं कंपेरिजन करा सकूँ, है ना। ये वाला एरिया आया है केवल ये वाला, यही वाला P two times of V two minus V one, यहाँ भी P two times of V two minus V one है। इतना एरिया क्या हो चुका है, कम हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से ये हुआ तुम्हारा कौन सा, कौन सा प्रोसेस हुआ, इरिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन हुआ। अब हम लोग एक्सपेंशन मैंने दोनों खत्म कर दिए, है ना। ये एक्चुअली सिंगल स्टेप में हुआ है, ध्यान देना, मल्टी स्टेप में भी करा सकते थे, है ना। मल्टी स्टेप में मतलब कैसे होता कि पिस्टन को बीच में कहीं दो ब्लॉक रख देते एम वन एम टू के, पहले एक बार एम वन हटाते फिर एक बार एम टू हटाते, तो दो स्टेप में हो जाता। तो दो स्टेप में थोड़ा वर्क डन और आएगा। तीन स्टेप में कराऊंगा तो और बढ़ेगा, चार स्टेप में कराऊंगा तो और बढ़ेगा, और इनफाइनाइट स्टेप में कराऊंगा तो, तो रिवर्सल के बराबर ही हो जाएगा। कोई भी इरिवर्सिबल प्रोसेस जो इनफाइनाइट स्टेप में होगा, मतलब बहुत धीमे धीमे होगा, तो एक इरिवर्सिबल प्रोसेस को इनफाइनाइट स्टेप में कराओगे तो उसको टाइम कितना लगेगा खत्म होने में, इनफाइनाइट टाइम लगेगा। और इनफाइनाइट टाइम खत्म होने वाला प्रोसेस कौन सा है, रिवर्सिबल, ठीक है। तो ये जो Graph बना हुआ है ये बना हुआ है किसका, इरिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन। कौन सा, कितने स्टेप, कितने स्टेप, हाँ ये सिंगल स्टेप का बना हुआ है, है ना। कोई कहता है मैंने दो स्टेप में किया है तो क्या होगा, तो थोड़ा वर्क और आ जाएगा, तीन स्टेप में और आ जाएगा, चार स्टेप में और आ जाएगा, इनफाइनाइट में इसके बराबर आ जाएगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। रिवर्सिबल से ज़्यादा आप नहीं ला सकते हैं, है ना। आप ये कह सकते हैं कि रिवर्सिबल प्रोसेस जो है ना वो इरिवर्सिबल प्रोसेस ही है, लेकिन कितने स्टेप में कंप्लीट हो रहा है, इनफाइनाइट स्टेप में कंप्लीट हो रहा है। एक रिवर्सिबल प्रोसेस इरिवर्सिबल प्रोसेस के बराबर ही होता है, लेकिन ये रिवर्सिबल प्रोसेस जो होता है वो इरिवर्सिबल प्रोसेस कितने स्टेप में खत्म करवाता है, इनफाइनाइट स्टेप में। अगर आप इरिवर्सिबल प्रोसेस को इनफाइनाइट स्टेप में खत्म कराओगे तो अपने आप क्या बन जाएगा, रिवर्सिबल बन जाएगा, ठीक है। इस तरीके से रहता है।